आज भले ही फीपा वर्ल्ड कप जीतने के बाद लोगों की नजर मेसी के उपर है लेकिन साल 2011 मेसी की जिंदगी का सबसे दर्दनाग साल था पर क्यों साउथ अमेरिका मादीप के देश फुटबोल के दिवाने है और इन देशों की बीच केले जाने वाला फुटबोल कप है कोपा अमेरिका जिसे करोडो लोग बड़े चाव से देखते हैं साल 2011 में मेसी के पेलेंटी चूटने की वज़े से अर्जेंटिना कोपा अमेरिका का क्वाटर फाइनल हार गया फुटबोल को भगवान मानने वाले देश में ये संगिन हाथसा था मेच के बाद मेसी देश के दोस्मन बन गए उनकी खुब आलोचना हुई न्यूज चेनल पर लोगों ने का कि मेसी को देश से प्यार नहीं है उन्हें देश थोड़ कर चले जाना चाहिए ये तो केवल ब्रांट इंडोस्टमेंट के लिए खेलता है माहौल इतना खराब हो गया कि मा और भाई पर सर्प्रे लोगों ने हमला किया इसके बाद इनके गर पर भी हमला हुआ मेसी के मुबायल पर जान से मानने के लिए कोल और मेसेज आने लगे पर इतने बारी स्ट्रेस में भी मेसी अपने आपको कैसे समाले बस यही जानने के लिए बने रहना वीडियो के लाश्ट तक मेसी की फेन फॉलोविन का अंदाजा आप एसे लगा सकते हैं कि अरजेंटिना में उनकी वज़े से एक नियम बनाना पड़ा कि वहाँ पर माता पिता अपने बच्चों का नाम मेसी नहीं रख सकते क्योंकि वहाँ की विशे सग्ये इस बात से डरने लगे थे कि आने वाले कुछ सालों में मेसी नाम के बच्चों की संक्या इतनी ज्यादा हो जाएगी कि देश में बच्चों की पैचान का बहुत बड़ा संकट पेदा हो जाएगा वेसे मेसी का नाम और फुटबोल में उनके रिकोर्ड्स के बारे में आजकल हर कोई जानता है लेकिन मेसी को मेसी बनने में जिन कटनाईयों का सामना करना पड़ा उसे कोई नहीं जानता। हाली में लियोलन मेसी रोनाल्डों को पचार तेवे दुनिये के दूर से सबसे महंगी खिलाडी बन गए हैं। लेकिन मेसी को इस चकाचोन बरी जिन्दगी के लिए केमरे से दूर कड़ी मेनत और कहीं कुर्बानियों का सामना करना पड़ा। मेसी बचपन से ही फुटबोल के बहुत सोकिन थे लेकिन इनको 11 साल की उमर में ग्रोथ हार्मोन डिपिसेंसी नाम की जानलेवा बिमारी हो गई जिसका इलाज कापी महंगा था जो इनके माता पिता अपोड नहीं कर सकते थे क्योंकि इनके पिता एक मामूली से मजदूर थे और मादूर्शनों के गरों में बर्तन साब करती थी इसी समय कापी फुटबोल कलब मेसी की परपॉमेंस से कुछ थे जो उन्हें साइन भी करना चाते थे लेकिन मेसी की इलाज का खर्चा उटाने को राजी नहीं थे इसी काइन से मेसी का फुटबोल केरियर मानों खतम ही होने वाला था लेकिन इनी दिनों एपसी बार्शिलोना के स्पोर्टिंग डारेक्टर काल रेक्से मेसी की मेसी को देखकर इतने हिरान हुए कि उन्होंने उसी टाइम एक टीस्यू पेपर पर अपना कॉंट्रेट लिखकर मेसी के माता-पिता को पकड़ा दिया जिस पर लिखाता कि एफसी बार्शिलोना मेसी की इलाज का खर्च उटाने को तयार है और इसके बतले मेसी को बार्शिलोना यूद कलब के लिए खेलना होगा यू के माता-पिताई सोपर के लिए मान गए जिसके बादवर सर्थ के अनुसार मेसी को लेकर इस पेंचले आए इस बिमारी की वज़े से मेसी को हर दिन अपने पेरो पर इंजेक्शन लगवाने पड़ते थे जो एक 11 साल के बच्चे के लिए बहुत ही दर्दनाग था लेकिन अभी मेसी की मुसीबते और बढ़नी थी क्योंकि ठीक उसी समय उनकी दादी का भी नीदन हो गया 11 साल के मेसी के लिए ये बहुत ही मुस्किल समय था क्योंकि मेसी को सबसे ज़्यादा प्यार करने वाली उनकी दादी इस दुनिया को छोड़ चुकी थी मा बाई बैनों के साथ वापस देश चली गई ना कोई दोस्ता ना मेसी को कोई लोकल बसा आती थी यहां बात करने के लिए केवल उनके पिता थे जो इन दिनों नोकरी पेसे और कलब के कोंट्रेक्ट को लेकर चिंतित थे इसी बीच लियो का पेरी भी तूड गया चोटे मेसी अकसर रात को अपनी मा को याद करते और रोते वे सो जाते सोची ए अंजान देश में 13 साल के अकेले पड़ गए मेसी के लिए हार मान लेना और घर लोटाना कितना असान था एसे वक्त में मेसी ने अपने प्रेटिक्स को डबल कर दिया पर मेसी की छोटी हैट की वज़े से उन्हें टीम में केलने का मोका बहुत कम मिलता था और अगर मोका मिल भी जाता था तो उनके साथ ही उनको बोल पास नहीं करते थे लेकिन मेसी तो मेसी ते वज़ जेसे तेसे एक बार बोल को ले लेते और फिर 15-15 मिनिट तक उनसे कोई बोल छेनी नहीं पाता था दीरे दीरे मेसी का जादू चलने लगा और ऐसे लगने लगा कि उनके रहते हुए उनकी टीम को कोई हराई नहीं सकता एक इंटर्यू में मेसी बताते हैं कि उनने एक बार एक टूनामेंट में इससा लेना था लेकिन उनके विरूदी खिलाड़ी उनको बातरूम में लोग कर दिये हाप टाइम तक उनकी टीम 2-0 से पीची थी तब मेसी बातरूम की खिड़की का सिसा तोड़कर मेदान पर पहुंचे और उसके बाद उनकी टीम ने वर मेच 3-2 से जीत लिया जिसमें टीम की तरब से तीनों गोल मेसी ने किये मेसी की काबिलियत को देखते हुए 2004 में इस्पेन ने मेसी को अंडर 20 टीम में खेलनी की ओपर दी लेकिन मेसी ने ये ओपर ठुकरा दिया और अपने टीम अर्जेंटिनों को फीपा के इसी यूज चेंपियंशिप में जीत भी दिलाई इसके बाद जो हुआ हुआ हुए इतियास बन गया मेसी ने 32 साल की उमर तक 30 ट्रोपियां जीती है यह नहीं मेसी को सबसे ज़्यादा बार दुनिया का सबसे बैतरे इन फूटबोलर भी चुना चाच चुका है मेसी ने अपने फूटबोल केरियर में अब तक 103 मेच केले हैं जिनमें उन्होंने 935 गोल दा गया है और अठाउन बार एक ट्रिक लगा चुके हैं बारसिलोना के साथ मेसी चार बार चेंपियंशिप के खिताब को जीतने के लावा तीन बार फीपा कला वर्ल्ड विनर साथ बेलन डिया ट्रोपी और तीन बार यूरोप का बेस्ट पुल्ड वोलर भी रच चुके हैं इसके बाद अर्जेंटिना के साथ कैलते हुए इन्होंने 2008 में गोल्ड मेडल भी जीता यही नई मेशी ने 2012 में एकराण में गोल दाकर ओल्ल टाइम वर्ल्ड रिकोर्ड भी तोड डाला इसी बीच मेशी को दुनिये के अलग-अलग कल्बों से महंगे महंगे ओपर आये जो उन्हें मू महंगे पेसे देने को राजी थे लेकिन मेशी बार्शिलोना के साथ हमेशा वपादार रहे साइद इसकी वज़े ये भी रही होगी कि बार्शिलोना ने मेशी का साथ तब दिया था जब मेशी अपनी जिंद्गी के सबसे बुरे दोर में थे हर बार गोल करने के बाद मेसी अपने दोनों हाथ हवा में उठा देते हैं ऐसा वे अपनी दादी को तेंक्यू करने के लिए करते हैं जिनके वो कापी करीब थे अब वापस वीडियो के पहले पार्ट में आते हैं कि बड़े-बड़े खिलाडियों को हारने के बाद कैसा लगता है एंटी वेश्ट ने मेशी पर किताब लिखी और दुनिये के टोब खिलाडियों के साथ रहकर उन पर रिशर्च की वो कहते हैं कि हर टोप किलाडी को जीत बहुत ही पसंद होती है चाये वो कोली हो, रोनाल्डो हो, सुनिल चेत्री हो, कोई भी हो किसी को भी हारना पसंद नहीं होता बार्सिलोना की स्पोर्ट साइकलोजिस्ट ये भी करते हैं कि जब भी कोई टोप किलाडी हारते हैं तो उन्हें बहुत दुख होता है वो ठीक वेसा ही महसूस करते हैं जैसे उनका कोई करीबी इस दुनिया को छोड़ कर चला गया हो अब आता है वीडियो का सबसे इंट्रेस्टिंग पार्ट 21 मार्च 2015 को जोसे मेंगोल पलेंको नाम का एक इंसान ट्वीटर पर ट्वीट करता है कि 21 मार्च 2022 34 साल की लियो मेसी वर्ल्ड कप जीतकर दुनिये की सबसे मान किलाडी बन जाएंगे आप साथ साल बाद मुझसे मिलिये ट्वीटर पर इस ट्वीट को एक लाग सतर जार से भी ज़्यादा बार रिट्वीट किया गया है जिसमें स्री मेसी का मजाक उड़ाया गया है लेकिन साथ साल बाद 18 दिसंबर 2022 को सारे लोगों के मूव बंद हो गए मेसी फीपा वर्ल्ड कप 2022 के विस वीजिता बने आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सस्क्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना ताथ ही आप अगला वीडियो किस पर चाहते हो ये कमेंस में बता देना